To Nick Walker. The more he practices his posing.
I have never felt so happy.
Hello दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। मैं आपका दोस्त हर्ष पांडे। आर्नोल्ड ने क्या रीजन बताया कि Nick Walker किस कारण से इस कंपटीशन को हार गए और उन्हें क्या सजेशन दिया, इसका कंप्लीट वीडियो लेके आ चुका है। एंड दोस्तों Olympia 2022 के बाद बाकी बॉडी बिल्डर का क्या रिएक्शन था, इसकी कंप्लीट अपडेट लेके आ चुके। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हमारे पहले बॉडी बिल्डर है Michal Krizo. Michal Krizo इस पिक को शेयर करते हैं, इसके नीचे कैप्शन में लिखते हैं, मेरी प्लेसिंग इस बार जो आई वो ट्वेल्थ आई है और मैंने फर्स्ट टाइम Mr Olympia में पार्टिसिपेट किया था, जिससे मैं काफ़ी ज़्यादा खुश हूँ, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद हमारे नेक्स्ट जो बॉडी बिल्डर है उनका नाम है ब्लेसिंग आवोडिबो। ये भी खेल रहे थे Mr Olympia में और जो इनकी प्लेसिंग आई है वो आई है सिक्सटीन नंबर पे आई है। दोस्तों वो इस पिक को शेयर करते हैं, इसके नीचे कैप्शन में लिखते हैं कि मुझे भी दुख होता है, मैं जानता था कि मैं अपने आप को और भी अच्छा इससे बेटर रिप्रेजेंट कर सकता था Olympia के स्टेज में, लेकिन नहीं कर पाया, मैं भी रोता हूँ। फिर उसके बाद कहते हैं कि मैं कोई पहले से कोई बुगी मैन नहीं था, मुझको लोग पहले से भी जानते थे, मैं जब भी इस स्टेज में आता था तो अपने को और भी ज़्यादा बेटर करके और भी अपने आप को हार्डर करके इस स्टेज में आता था। फिर इसके बाद कहते हैं कि मैं जानता हूँ कि मैं बहुत सारी बातें करता हूँ जिसको सुनकर कुछ लोग मुझसे प्यार करते हैं और कुछ मुझे हेट करते हैं, लेकिन इससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि मैं केवल एक बॉडी बिल्डर नहीं हूँ, मैं जो बॉडी बिल्डर के फैंस हैं मैं उनको एंटरटेन करना चाहता हूँ, मैं एक एंटरटेनर हूँ। तो दोस्तों आप लोगों को बुगीमैन या ब्लेसिंग आवोडिबो की ये बातें सुनकर कैसा लग रहा है आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अब दोस्तों हम अपने नेक्स्ट बॉडी बिल्डर के विषय में बात कर लेते हैं। तो हमारे नेक्स्ट बॉडी बिल्डर है kamal elgargni. दोस्तों kamal elgargni 212 कैटेगरी में पार्टिसिपेट कर रहे थे और जो इनकी प्लेसिंग आई है वो आई थी थर्ड प्लेसिंग, मतलब इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था। इसी कैटेगरी में आप यहाँ पर जो ये पिक देख रहे हैं, जो पहली पिक है उनका नाम है साउंड क्लैरिडा और ये जीते थे गोल्ड मेडल। तो दोस्तों kamal elgargni इस पिक को शेयर करते हैं दोनों पिक को और इसमें कहते हैं आप लोग मेरी फिजिक कंपेयर करें, जैसे कि आप यहाँ पर कैप्शन में देख सकते हैं, the picture from me and the comment from you, but the good thing is I am in the gym this morning and I am doing what I love to always do and no one can take it away from me. तो दोस्तों यहाँ पर kamal elgargni इनडायरेक्ट रूप से ये कहना चाहते हैं कि आप यहाँ पर गोल्ड मेडलिस्ट और मेरी पिक को कंपेयर कर सकते हैं, फिजिक को देख सकते हैं और आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको किसकी फिजिक ज़्यादा बेटर लग रही। तो दोस्तों आप लोगों को kamal elgargni का ये रिएक्शन कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। हमारे नेक्स्ट बॉडी बिल्डर है Neil Currey. दोस्तों Neil Currey की तरफ से एक बिग अनाउंसमेंट आ रही कि वो अब हमको अगले साल से मतलब 2023 के Olympia में क्लासिक फिजिक में नहीं दिखेंगे, क्योंकि वो स्विच करने वाले हैं क्लासिक फिजिक से ओपन बॉडी बिल्डिंग में। जैसे कि आप इस पिक के माध्यम से और उनके कैप्शन से देख सकते हैं कि उन्होंने साफ तौर पर कह दिया कि मैं काफ़ी लंबे अरसे से क्लासिक फिजिक में पार्टिसिपेट कर रहा हूं, लेकिन अब मैं ओपन बॉडी बिल्डिंग मतलब कि Mr Olympia में पार्टिसिपेट करने वाला हूं। तो दोस्तों आप लोग क्या Neil Currey को क्लासिक फिजिक की जगह Mr Olympia में देखना पसंद करेंगे कि नहीं, आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अब हम अपने नेक्स्ट न्यूज के विषय में बात कर लेते हैं जो कि आर्नोल्ड सर की तरफ से Nick Walker के लिए आ रही, तो उसको सुन लेते हैं कि आर्नोल्ड सर ने Nick Walker को क्या सजेशन दिया है।
You know, I went up to, uh, To Nick uh, Walker, and I went to, to him after he won the Arnold Classic, and I said to him, I said, you are fantastic. I mean, you're spectacular. You, you have everything going for yourself to move up into the Mr. Olympia arena and to really place high and eventually win it. And he said, thanks very much. I really appreciate that and all that stuff. And I was right, because I mean, he's really fantastic. And um, I just think that uh, the, the more he practices his posing, you know, the better it is for him, because he has such an extraordinary body that he cannot really pile on more weight with his height and his frame. So now he has to really go for perfection and for performance. And I think that's where really he can get the extra points and he could win the Mr. Olympia. I mean, if he would have had, if he would have a posing routine that is just so spectacular that makes just the people jump out of their chairs and scream, even with his size uh, and his height of body uh, height, and all this, I think he can he could win. You know, so I, I think that he's really onto something really good. I think he did a great job. When I look at his, uh, you know, I took some screenshots yesterday of your coverage and all that stuff. And uh, when I look at his body, I mean, just the, the, the back, the front, the bicep. He's one of those very few people that have like a really high bicep, and the deltoid doesn't distract, uh, detract from the from the bicep, you know, and the bicep doesn't take anything away from the tricep. So it's everything is kind of really well balanced, I thought. And uh, his routine was good. As a matter of fact, I would say in general, the posing has improved amongst the bodybuilders, which really pleases me. I think that we are now at the, around an, an average of around a, six, a seven. Uh, I think we can go to a 10. Uh, so there's a lot of room still in posing for drama. And uh, I think that, um, that uh, you know, I think the judges are seeing that now more and more. And I think the bodybuilders, the competitors themselves to see that more, that there's a, a huge potential there to improve.
दोस्तों यहाँ पास आर्नोल्ड सबसे पहले ये कहते हैं कि मैं जब Nick Walker को आर्नोल्ड क्लासिक में मिला था तो मैंने उसी टाइम कह दिया था कि आपकी फिजिक काफ़ी अच्छी है, आपकी सिमेट्रिक कंडीशन, बॉडी वेट और बॉडी का फ्रेम काफ़ी अच्छा है, आपको मैं मिस्टर Olympia में एक अच्छी रैंक में देखूंगा, जो कि हुआ भी। Nick Walker इस साल मिस्टर Olympia 2022 में बॉडी बिल्डिंग कैटेगरी में, मतलब कि मिस्टर Olympia में वो ब्रॉन्ज मेडल जीते, मतलब कि उनकी जो रैंक आई है वो आई है थर्ड। फिर इसके बाद आर्नोल्ड Nick Walker को सजेस्ट करते हैं कि आप अपने बॉडी का वेट मत बढ़ाइएगा, इसी में सिमेट्रिक कंडीशन और बॉडी का जो फ्रेम है इसको सही करने में और बॉडी की जो फॉर्म है उसको परफेक्ट करने में लग जाइए। आपको इसी के एक्स्ट्रा पॉइंट इस साल मिल जाते यदि आप अपनी पोजिंग और बॉडी फ्रेम में काफ़ी अच्छा काम करके आते, आप शायद सिल्वर मेडल भी जीत सकते थे। कुछ इस प्रकार से यहाँ पास आर्नोल्ड का Nick Walker को कहने के लिए था। प्लस उन्होंने सजेशन भी दिया कि आप अपने बॉडी फ्रेम में काम करिए, दूसरा बॉडी का वेट मत बढ़ाइए क्योंकि आपका जो बॉडी वेट है हाइट के हिसाब से एकदम परफेक्ट है। बस आपको अपनी बॉडी में मसल मैच्योरिटी, पोजिंग, फ्रेम और बॉडी परफेक्शन में काम करना है। तो दोस्तों आप लोगों को आर्नोल्ड सर का Nick Walker के लिए सजेशन कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। क्या Nick Walker 2023 में Mr Olympia में गोल्ड मेडल जीत पाएंगे कि नहीं, ये देखना काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा। अब दोस्तों हम अपने नेक्स्ट बॉडी बिल्डर के विषय में बात कर लेते हैं। तो हमारे नेक्स्ट बॉडी बिल्डर है सैमसन, और सैमसन ने Mr Olympia 2022 में बॉडी बिल्डिंग कैटेगरी में पार्टिसिपेट करने के बाद उन्होंने क्या रिएक्शन दिया है उसको सुन लेते हैं।
All right, guys, how's it going? Man, <laughs> it's been so crazy this weekend, man. I've had a chance to actually catch up with you guys and catch up with social media and everything like that. So, you know what, I just want to use this opportunity now to say, man, honestly, wow. Wow, <laughs> what a weekend. I mean, this by far, I gotta say, was the most amazing weekend I can ever remember in my life. You know, not in my wildest dreams did I think that I'll be able to get this place in my first Olympia. Not in my wildest dreams did I ever think I'll be in this position at this time. And, um, I'm over the moon. I have literally no words, man. I don't even know. I don't even know how to say the right <laughs> words for this. So I just want to say, first and foremost, man, thank you. Thank you for all the people that support me. Thank you to the IFBB Pro League. Thank you to the Olympia. I'm over the moon, honestly. I have never felt so happy, so grateful, so honored to be in this position. And, uh, man, it's crazy. It's crazy to think where I was just literally over a year ago, 2 years ago, and to be here now. It's, it's just beyond belief. And man, I really don't have the words to say that could actually express how I truly feel. And I just would love to say from the bottom of my heart, thank you guys for all the support. Thanks to my coach Milos. Thanks to my sponsor Hostile Forward, the Hostile team Summer. It means the world to me to be able to be in this position. To be, I feel truly blessed. And honestly, I just can't describe what this feels like. You know, it's beyond belief for me, and it's gonna take some time for it to sink in. But, oh man, until then, I just wanna say, man, all I can <laughs> say right now is, uh, I truly appreciate it. I'm truly grateful. And man, I love bodybuilding. I love bodybuilding, and I love this. And I am honored, truly honored.
यहाँ पर सैमसन ये बताते कि जो मेरी प्लेसिंग आई है वो Mr Olympia में 6 नंबर पे आई है, जिससे मैं काफ़ी ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि मैं पहली बार Mr Olympia में पार्टिसिपेट कर रहा था और फर्स्ट टाइम में ही मेरी प्लेसिंग टॉप 10 के अंदर आ गई है, जिसको लेके वो काफ़ी ज़्यादा खुश है। इसीलिए वो जजों को और उनके जो फैंस हैं उनको thank you कह रहे हैं, जैसे कि आप लोगों ने यहाँ पर वीडियो में सुना। और वो ये भी कह रहे कि इससे पहले मैं आज तक इतना ज़्यादा कभी भी खुशी नहीं था। तो दोस्तों आप लोगों को सैमसन की ये हैप्पीनेस देखकर कैसा लगा? यदि आपको ये हैप्पीनेस देख के आप भी हैप्पी हुए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आगे भी इसी प्रकार से बॉडी बिल्डर और कंपटीशन से रिलेटेड अपडेट्स पाने के लिए।